हाय फ्रेंड्स, मैं Jageshwar Kumar Samridhi education YouTube channel पर आप सबों का स्वागत करता हूं। दोस्तों दोस्तों वीडियो बैच का सीरीज चल रहा है जिसमें मैं आ, तीन विषय एक साथ आपके साथ शुरू किया हूं। तीन विषय का कंटेंट लेकर मैं आप लोग के साथ उपस्थित होऊंगा आप लोगों के बीच में। उसमें आपका हो गया इंडियन पॉलिटी, ज्योग्राफी और हिस्ट्री। दोस्तों जैसा कि हिस्ट्री में तीन भाग होता है, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास। तो अभी हम लोग प्राचीन इतिहास को शुरू करेंगे। तो आज हम लोग देखेंगे कि प्राचीन इतिहास में कौन-कौन से टॉपिक्स हम लोग को पढ़ने हैं और कौन-कौन सा टॉपिक हमारे एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से महत्व रखता है और किन-किन बातों को हम लोगों को उस टॉपिक में ध्यान में रखना चाहिए। तो दोस्तों प्राचीन इतिहास के टॉपिक्स के बीच साथ आपके बीच में उपस्थित हूँ। प्राचीन इतिहास से पांच क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा दोस्तों। प्राचीन इतिहास से पांच क्वेश्चन, Ancient History से, मेडिवल हिस्ट्री से पांच क्वेश्चन और मॉडर्न हिस्ट्री से पांच क्वेश्चन, यानी कि इतिहास से टोटल पंद्रह क्वेश्चन, तीस मार्क्स को क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो हम लोग देखते हैं कि आखिर जो Ancient History है, प्राचीन इतिहास है, उसमें क्या-क्या टॉपिक हम लोग को पढ़ना है। तो पहला टॉपिक आप स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों, प्राचीन भारत के ऐतिहासिक स्रोत। आखिर जो Ancient History है, प्राचीन भारत है, प्राचीन भारत को जानने के लिए हमारे पास कौन-कौन से सोर्स हैं, कौन-कौन से ऐतिहासिक स्रोत हैं, जिसके आधार पर, जिसकी सहायता से हम अपने भारत को, प्राचीन भारत को जान सकते हैं या उसको समझ सकते हैं या उसको समझने में हमको सहायता मिलती है। उन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग इस टॉपिक में करेंगे। फिर है पाषाण काल। आप लोग को मालूम होगा दोस्तों कि हमारा पाषाण काल है, नौ पाषाण, नौ पाषाण युग है, मध्य पाषाण युग है। तो इन तमाम बातों को हम लोग देखेंगे कि आखिर पाषाण काल कितने भागों में बटा हुआ है, पाषाण काल की क्या, आ, पाषाण काल को आखिर इतिहास में अगर जगह दी गई है तो क्यों दी गई है, और इसमें एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से उसके एस्पेक्ट से क्या-क्या बातें हम लोग को ध्यान में रखना चाहिए। तीसरा दोस्तों है हड़प्पा सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन। आपको मालूम होगा दोस्तों कि हड़प्पा सभ्यता को हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। आखिर हड़प्पा सभ्यता क्या है, हड़प्पा सभ्यता में क्या-क्या चीज़ें हैं, उस सिविलाइजेशन के बारे में कौन-कौन सी बातें हम लोग को ध्यान में रखना चाहिए, इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग इस टॉपिक में करेंगे। फिर है वैदिक काल। वैदिक काल में आखिर वैदिक काल क्या है, वैदिक काल में आपका एक होता है ऋग्वैदिक और एक होता है उत्तर वैदिक काल। तो आखिर ऋग्वैदिक काल में क्या-क्या पढ़ेंगे, उत्तर वैदिक काल में क्या-क्या पढ़ेंगे, इन तमाम चीज़ों का अध्ययन हम लोग वैदिक काल में करेंगे। फिर आता है दोस्तों जैन धर्म और बौद्ध धर्म। जैन धर्म और बौद्ध धर्म का आखिर जैन धर्म अस्तित्व में आया या बौद्ध धर्म अस्तित्व में आया, तो जैन धर्म और बौद्ध धर्म के अस्तित्व में आने के लिए, आने के पीछे कौन-कौन से कारण, कौन-कौन से कारक निहित थे, कौन-कौन से कारण जिम्मेवार थे कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म का आगमन हुआ। तो इन तमाम बातों को हम लोग देखेंगे, फिर उसका प्रसार कैसे हुआ, उसका प्रचार कैसे हुआ और वर्तमान में उसकी स्थिति क्या है, इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग करेंगे। आखिर जैन धर्म, बौद्ध धर्म में कौन कौन सी ऐसी विशेषताएं थी, कौन कौन से ऐसे गुण थे या कौन कौन से ऐसे दोष थे, इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग को इस टॉपिक में करना है। फिर अगला है शैव धर्म और भागवत धर्म। शैव धर्म क्या था, भागवत धर्म क्या था, शैव धर्म को मानने वाले कौन कौन लोग थे, भागवत धर्म को मानने वाले कौन कौन लोग थे, शैव धर्म का जो अनुयायी उससे हम क्या क्या कहते हैं, भागवत धर्म के अनुयायी को क्या क्या कहते हैं, फिर इसका प्रसार कैसे हुआ, इसका प्रचार प्रसार में कौन कौन लोगों की भूमिका थी, इन तमाम बातों को हम लोग अध्ययन करेंगे। फिर है दोस्तों अगला टॉपिक छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व की राजनीतिक दशा। मतलब छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में जो राजनीतिक दशा था, जिसे महाजनपद हम लोग कहते हैं, तो महाजनपद कितने थे, कौन कौन से महाजनपद थे, उसकी राजधानी क्या था, इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग इसमें करेंगे। फिर है दोस्तों मौर्य साम्राज्य। आखिर मौर्य साम्राज्य क्या था, उसमें कौन कौन से राजा हुए, कौन कौन से शक्तिशाली राजा थे, महत्वपूर्ण राजा थे, किनके बारे में हमको जानकारी रखनी चाहिए, कौन कौन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग इसमें करेंगे। फिर है मौर्योत्तर काल, यानी मौर्य साम्राज्य के बाद के काल को हम लोग मौर्योत्तर काल कहते हैं। मौर्य काल के बाद वाले काल को, बाद वाले समय को मौर्योत्तर काल कहा जाता है। तो मौर्योत्तर काल में हम लोग देखेंगे कि आखिर किन किन बातों का समावेश किया गया है और कौन कौन सी बातें हमारे एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से उसके एस्पेक्ट से आवश्यक है। फिर है दोस्तों गुप्त काल एवं गुप्तोत्तर काल। तो गुप्त काल और गुप्तोत्तर काल में हम लोग देखेंगे गुप्त काल और गुप्त काल के बाद वाले समय को हम लोग कहते हैं गुप्तोत्तर काल। तो आखिर इसमें कौन कौन से राजा हुए, कौन कौन से शासन हुआ, उसका प्रशासन कैसा था, उसकी राजनीतिक स्थिति कैसी थी, उसकी सामाजिक स्थिति कैसी थी, उसकी आर्थिक स्थिति कैसी थी, उसकी धार्मिक स्थिति कैसी थी, इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग गुप्त काल और गुप्तोत्तर काल में करेंगे। फिर है दोस्तों प्राचीन भारत में स्थापत्य कला। आखिर Ancient History में जो स्थापत्य कला था उसका प्रारूप कैसा था, स्थापत्य कला का विकास कैसे हुआ और कौन कौन सी स्थापत्य कला था, उन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग इसमें करेंगे। फिर है दक्षिण भारत का राजवंश व संगम युग। आखिर दक्षिण भारत जो मेरा है उसके उसमें कौन कौन से राजवंश हुए और उस राजवंशों के क्या क्या कौन कौन से राजा प्रतापी राजा हुए, कौन कौन से महत्वपूर्ण राजा थे, उनके बारे में ध्यान जानकारी रखना। और एक होता है संगम युग। तो संगम युग क्या है, किस किस युग को हम लोग संगम युग कहेंगे और संगम युग की विशेषताएं क्या है, इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग इस टॉपिक में करेंगे। फिर है दोस्तों प्राचीन साहित्य एवं साहित्यकार। आखिर प्राचीन टाइम में, प्राचीन काल में, प्राचीन समय में कौन कौन से साहित्य हुए और उसके साहित्यकार कौन कौन से थे, कौन कौन से महत्वपूर्ण साहित्य और साहित्यकार को हम लोग को ध्यान में रखना चाहिए और जिन्हें याद रखना चाहिए, इन तमाम बातों का अध्ययन हम लोग प्राचीन साहित्य एवं साहित्यकार में करेंगे। तो दोस्तों ये प्राचीन इतिहास का आपका टॉपिक्स था। हम लोग आ, मैंने सबसे पहले प्रत्येक विषय के टॉपिक आपको इसलिए बताया हूँ ताकि जब हम लोग टॉपिक को जब एक बार ध्यान में रहेगा अपने मन मस्तिष्क में अगर टॉपिक्स रहेगा, आपको इसको बार-बार टॉपिक्स को पढ़ना है दोस्तों, आपको अपने कॉपी में लिख के रखना है कि आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ना है, किस विषय में कौन सा टॉपिक आपके लिए इम्पोर्टेंट है। और जब बार-बार आप टॉपिक को देखेंगे ना तो बहुत सारी बातें आपके दिमाग में ऑलरेडी चलता रहेगा, आप उसके बारे में कुछ खोजी प्रवृत्ति का बनेंगे। जब आप कोई बुक देखेंगे तो जहां आप देखिएगा, मान लीजिए मौर्योत्तर काल, तो आपके दिमाग में आएगा कि अरे मौर्योत्तर काल का तो टॉपिक पढ़ना है, तो वहाँ पे आपका अटेंशन जाएगा दोस्तों। इसलिए मैं सबसे पहले टॉपिक्स पे जोर दे रहा हूँ ताकि टॉपिक्स का आपको बिल्कुल याद होना चाहिए, एक एक वर्ड विषय वस्तु का याद होना चाहिए। जब आप टॉपिक आपको याद रहेगा ना तो आपको पढ़ने में एक अलग आनंद आएगा और पढ़ने में एक अलग आपका जो दृष्टिकोण होगा वो बिल्कुल सबसे हटकर होगा और आपका एक डेस्टिनेशन आपको नज़र आएगा। लेकिन अगर टॉपिक आपको ध्यान में नहीं रहेगा ना दोस्तों, तो आप बिल्कुल बस यूँ चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, आपको पता नहीं कि आपको जाना कहाँ है, मंजिल आपको मिल आ, का ठिकाना का पता नहीं रहेगा, तो निश्चित रूप से आप भटक जाएंगे। तो भटक नहीं भटके, आप भटके नहीं, इसके लिए ज़रूरी है कि हमेशा आपको मन मस्तिष्क में टॉपिक्स को ध्यान में रखना है कि आखिर हमको पढ़ना क्या और हम पढ़ क्या रहे हैं। जब इन तमाम बातों का आप जानकारी रखेंगे, इन तमाम बातों को ध्यान में रखेंगे ना, तो आपकी जो पढ़ाई होगा काफ़ी स्ट्रांग होगा दोस्तों। और एक महीने के बाद, आज से गिन कर तीसवां दिन, एक महीने के बाद आपको लगेगा कि you can do it, आप एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकते हो। ज़रूरत है आपके लगन का, मेहनत का और एक अनुशासन का, अनुशासित होकर पढ़ने का। आप दोस्तों वीडियो जितना भी आपको दिया जाएगा यहाँ पे कंटेंट, आप वीडियो को एक बार दो बार आप रिवाइंड करके देखिए और कम से कम इसके अलावा वीडियो देखने के अलावा कम से कम तीन घंटे आप घर में समय दीजिए, तीन से चार घंटा आप पढ़िए, देखिएगा कि आप बिल्कुल एग्जामिनेशन को क्रैक कर लेंगे। दोस्तों मैं ये नहीं कहता हूं कि आपको नहीं आता, आपको आता है, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि एग्जामिनेशन के प्रोस्पेक्ट में, एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से हम कैसे पढ़ें, और बिना रणनीति का, बिना प्लानिंग का, बिना योजना का it is not possible my dear. इसलिए आपको योजना बनाना है, प्लानिंग करना है, एक रणनीति के तहत पढ़ना है और मन मस्तिष्क में आपको एक लक्ष्य लेकर चलना है और वो लक्ष्य आपका होना चाहिए आपका वीडियो बनना, और वो लक्ष्य है कि आप वीडियो बने। इसीलिए इसका नाम भी बैच का नाम रखा गया है वीडियो बैच। तो प्लीज़ दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोगों को इसका फ़ायदा पहुँचाए, फ़ायदा पहुँचे। धन्यवाद।